Bollywood superstar और करोड़ों लड़कियों के दिल के स्टार hrithik roshan आज 48 साल के हो गए हैं। लेकिन इस हॉट हैंडसम हंक को देखकर कोई कह सकता है कि महज 2 सालों में ये 50 साल के हो जाएंगे। खैर, कोरोना की वजह से हर साल की तरह इस साल अपना जन्मदिन तो वो नहीं मना पाएंगे, तो ऑब्वियसली अपनी फैमिली के साथ hrithik roshan अपना बर्थडे मनाएंगे। तो चलिए हम आपको उनकी कुछ पर्सनल लाइफ के बारे में बताते हैं। ये तो आपको पता ही होगा कि ऋतिक और सुजैन divorce ले चुके हैं, लेकिन आज भी सुजैन ने ऋतिक को बर्थडे विश किया है। ये होता है सेपरेशन के बाद कैसे एक दूसरे का रिश्ता मेंटेन रखना है। कुछ साल पहले ही कपल गोल्स माने जाने वाले ऋतिक और सुजैन की जोड़ी ने एक दूसरे से अलग होने का फैसला लिया था। hrithik roshan और sussain khan की जोड़ी एक समय की हिट जोड़ी में शामिल हुआ करती थी, जिसको देखने के लिए फैंस बेसब्री से इंतज़ार करते थे। फिर उनकी कोई फ़ोटो हो या उनके वेकेशन का वीडियो हो, हर कोई बस इंतज़ार करता था और दोनों की केमिस्ट्री भी लोगों को खूब पसंद आती थी। लेकिन किसे पता था कि इस कपल को किसी की बुरी नज़र लग जाएगी और दोनों को एक दूसरे से जुदा होना पड़ेगा। साल 2000 में ऋतिक और सुजैन ने काफ़ी समय डेट करने के बाद शादी की थी। कहा जाता है कि ऋतिक को तो सुजैन से पहली नज़र में इश्क हो गया था। इस प्यार के पंछी ने बहुत ही खूबसूरती से इस रिश्ते को 13 साल तक निभाया और फिर कुछ ऐसा हुआ कि दोनों ने साल 2014 में तलाक ले लिया। खबरों की माने तो इस ब्रेकअप की वजह कंगना रनौत और अर्जुन रामपाल थे। एक फिल्म की शूटिंग के दौरान ऋतिक और कंगना बेहद करीब आ गए थे। ऐसा काफ़ी दिनों तक सुर्खियों में भी था और यही वजह थी कि सुजैन ने ऋतिक से तलाक ले लिया। खैर, सिर्फ ऋतिक की ही गलतियां सुर्खियों में नहीं थीं, sussain khan का नाम भी अर्जुन रामपाल से काफ़ी समय तक जोड़ा गया। खैर, इन सब के बारे में दोनों ने कभी खुलकर कुछ कहा नहीं, लेकिन चर्चाएं तो यही थीं। अब कुछ ना कुछ तो ज़रूर हुआ होगा, वरना यूं ही इतना गहरा प्यार कोई ख़त्म नहीं करता। जो भी हुआ हो, लेकिन आज भी ये जोड़ी एक साथ वेकेशंस पर जाती है, अपने बच्चों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करती है। IANS report.